नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि सावन अभी आने वाला है, श्रावण मास। तो पहले सोमवार को हम विशेष फल प्राप्ति के लिए क्या कर सकते हैं? श्रावण मास में हम वैसे तो जल्दी उठ जाते हैं, नहा धोकर भगवान का सब कर लेते हैं। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया है कि श्रावण मास में शिव जी की आराधना बहुत फलदायी होती है। <clears throat> तो उसी प्रकार से पहला जो श्रावण सोमवार है, इस दिन विशेष फल प्राप्ति के लिए आप सवेरे भगवान शिव के मंदिर में जाइए। वहां पर जाने के बाद में जो आपके पास गंगा जल रहेगा, गंगा जल आपको शिवलिंग पर अर्पण करना है। दूध शक्कर जो आप लेके गए हैं वो भी आपको शिवलिंग पर अर्पण करना है। इसके बाद में चंदन, बेलपत्र, धतूरा और अक्षत ये आपको अर्पण करने हैं। और जब ये आप अर्पण कर रहे हो तो उस वक्त आपका ध्यान कंटिन्यूअस ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप आपको मन में, ध्यान में कंटिन्यूअस करते रहना है। इस दिन सबसे मुख्य बात यह है, यानी कि आपको इस जैसे ही श्रावण सोमवार होता है उस वक्त हम बेलपत्र वगैरह शिव जी को अर्पण करते हैं, लेकिन सबसे मुख्य बात, आप इस दिन जो है उपासना करने जाओगे, आप सफेद वस्त्र पहन के जाना अच्छा रहेगा। और जो भी सफेद रंग की मीठी बर्फी या मीठा मिष्टान्न जो कुछ रहेगा आप भगवान शिव को अर्पण कीजिए। वो दान भी अगर आप करते हैं उस दिन जो चढ़ाओगे मीठा जो कुछ रहेगा बर्फी वगैरह, तो बहुत अच्छा रहेगा वो अगर आप दान भी करोगे। तो इस प्रकार से श्रावण के पहले सोमवार को आप भगवान शिव की आराधना कर सकते हैं। वैसे ही आ, मैंने बताया था कि सोमवार को तो आप रुद्राष्टाध्यायी का जरूर पाठ कीजिए। अगर आपको नहीं आता है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आपके घर में इसका एक पाठ जरूर होने दीजिए, ये बहुत अच्छा होता है श्रावण मास श्रावण सोमवार को सुनने के लिए। या फिर आपको अगर आता है तो बोलना बहुत ही लाभदायी होता है रुद्राष्टाध्यायी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जरूर वो प्ले करके रखिए। और दोस्तों शिवलिंग को अभिषेक करना मत भूलिए। आप सभी को श्रावण सोमवार की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ओम नमः शिवाय।